आपने सनी द्योल का सुपरीड डायलोग तारिक पे तारिक तारिक पे तारिक तारिक पे तारिक मिलती रही माई लौड बस इंसाप नहीं मिलता तो सुना ही होगा साथ ही याद होगा उनका पहना हुआ लंबा कोट आप सभी ने कभी न कभी वकील को देखा ही होगा जैसे कोई अफिडेवेट बनवाना हो, कोई कानून सला लेनी हो या फिर किसी केस को लड़ने के लिए आप उनसे मिलते भी होंगे आप भी उन्हें काले कोट में ही पहचानते हैं कि वे वकील है लेकिन उनके इस पहनावे के बारे में जानते हैं चलिए अब हम आपको बताते हैं उनके काले कोट पहनने की वज़ा क्या है वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करें क्यूंकि इस चैनल में हम सिर्फ लौकी ही जैन कर देते हैं तो चलिए शुरू करते हैं वकील जो काला कोट पहनते हैं वो कोई फैचन नहीं होता बल्कि इसके पिछे बात ये है कि साल 327 में ही वकालेत की शुरूआत एडवर्ट तरित्य द्वारा की गई थी और उस इसमें वकीलों का पहनावा भी तै किया गया था लेकिन वक काला कोट नहीं बलकि सुनेरे लाल रंग के कप्रे और उस पर भूरे रंग का गाउन हुआ करता था उस समें जज अपने सिर पर एक लंबे बालों वाला विक पहना करते थे और वकीलों को चार भागों में बांटा गया था जिसमें स्टूडेंट, प्लेडर, बेंचर तथा वैरिस्टर होते थे साल 1600 में फिर सोचा गया कि बार कांसिल को जनता के हिसाब से अपनी यूनिफॉर्म डिसाइड करनी चाहिए और उसके बाद बेश वुश्या के रूप में उनके लिए लंबे काले कोट टेक किये गए ऐसा माना जाता था कि ये लंबा काला गाउन उनके पेशे की पहचान है और जो वकीलों को बाकी लोगों से अलग करता है साल 1694 में जब कुईन मेरिक का निधन हुआ था तब उनके पती राजा विलियंस ने सभी जज़ों और वकीलों को काला गाउन पहन कर इकठा होकर शोक मराने का आदेश दिया था उस आदेश को कभी रद नहीं किया गया और आज तक वकील ये लंबा काला गाउन पहनते आ रहे हैं साल उनिसो कासट में वकीलों के काले कोट को लेकर एक अधिनियम जारी किया गया जिसके अनुसार अदालत में वकीलों को स्पेद शेट पर स्पेद बेंट टाई और काला कोट पहन कर आना निवारी कर दिया गया आज यह काला कोट जो वकीलों की पहचान है कहा जाता है कि यह प्रधिकर्ण और शक्ति का प्रतिक है वहीं स्पेज, बेंट, टाई को निर्दोशी और शुद्ता का प्रतिक माना जाता है तो फिर दोस्तो आज की वीडियो में हमने जाना की वकील काला कोट क्यों पेहनते हैं वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड को शेयर करें